Hello everyone, welcome to Apnasapnajrf and welcome to daily one question practice series for part B for upcoming CSIR NET Life Science December 2023. आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन से क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने है ये जून 2023 शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और ये आया हुआ है यूनिट नंबर 4 यानी सेल कम्युनिकेशन से, या फिर आप इसको 6 से भी कंसिडर कर सकते हैं यानी प्लांट फिजियोलॉजी से। दिया है which one of the following is the communicating junction linking adjacent cell in plant which permit the small molecule to pass from cell to cell while blocking the passage of the most large molecule. आपसे पूछा है कि प्लांट के अंदर, वैसे तो क्वेश्चन बहुत ही आसान था लेकिन अगर थोड़ी भी चीजें आप मिस कर रहे थे समझने में तो ये क्वेश्चन गलत हो सकता था। आपसे पूछा है कि जो एडजेसेंट सेल होते हैं प्लांट के अंदर, उनके बीच में एक जंक्शन होता है, एक गैप होता है जो कि उनकी हेल्प करता है कम्युनिकेट करने में, चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में। आपको बताना है कि वो कौन सा है। तो बेसिकली हम लगा देते हैं कि गैप जंक्शन है, क्योंकि एनिमल के अंदर कम्युनिकेट करने के लिए जो जंक्शन होता है वो गैप जंक्शन होता है। लेकिन यहाँ आपसे पूछा है प्लांट सेल के अंदर, तो प्लांट सेल के अंदर जो गैप जंक्शन होता है उसका नाम है प्लाज्मोडेस्माटा। तो ये जो प्लाज्मोडेस्माटा है ये है क्या? बेसिकली ये गैप जंक्शन ही है, लेकिन क्योंकि ये केवल प्लांट के अंदर ही होता है इसीलिए इसका नाम प्लाज्मोडेस्माटा रखा गया है। अगर ऐसा ही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता और अगर यहाँ प्लांट ना देकर एनिमल दे दिया होता तो इसका आंसर होता गैप जंक्शन, लेकिन यहाँ प्लांट अगर दिया है तो इसका आंसर हो जाएगा प्लाज्मोडेस्माटा। अच्छा, ये होता क्या है? प्लांट के सेल के पास जो सेल वॉल होती है, तो मानो ये एक सेल है और ये भी एक सेल है, दोनों क्या है? एडजेसेंट सेल है, आपस में लगे हुए सेल है। तो इनकी जो सेल वॉल होती है वो आपस में फ्यूज होकर एक गैप बना देती है, आपस में फ्यूज होकर यहाँ एक गैप बना देती है और इस गैप की हेल्प से चीजें ट्रांसपोर्ट होती है। मानो यहाँ पर कुछ है और यहाँ जाना है तो वो इस गैप की हेल्प से जा सकता है। मतलब ये दोनों सेल आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं with the help of this gap junction is called plasmodesmata. ठीक है, बनता कैसे है? सेल वॉल से बनता है, एडजेसेंट सेल की जो सेल वॉल है उससे ये बनता है प्लाज्मोडेस्माटा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा सही आंसर हो जाएगा द थर्ड ऑप्शन, सेकंड नहीं है, आंसर है इसका थर्ड ऑप्शन कि प्लाज्मोडेस्माटा वो गैप जंक्शन है जो कि प्लांट के अंदर मिलता है और कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है एडजेसेंट सेल के। ठीक है, तो क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया है। अभी भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ में। Till then bye bye, take care.